पिछले कुछ दिनों में आपने देखा होगा और केवल पिछले कुछ दिनों में कि मुंबय लोकल में किस तरह से स्टेंट करना खतरनाक उसकता है और इसके कई उदाहरन आपने प्रत्यक्ष रूप से देखे हैं जिसमें लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी इसका एक अलग डेटा है इसको लेकर भी जो रेलवे है वो डेटा जाहरी करता है उसके बाद ये पूरी जानकारी निकल कर हर साल सामने आती है कि कितने लोग इस तरह का स्टेंड करते हुए अपनी जान गवाते हैं और इसी विशह पर हमारे काम कर रहा है और आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी देखे इसमें हम लोग बार-बार सभी यात्रियों से ये निवेदन करते हैं कि क्रपया करके ऐसे किसी भी स्टंट में ना इन्वाल हो ऐसा होता है सिर्फ केवल स्टंट बाजी ही नहीं इसके अलावा भी जैसे फूट बो दोनों की जान को ये खत्रा होता है और उसी के साथ में दोनों को जान के खत्रे के साथ ही अपाहिश होने का या कोई बड़ी इंजुरी होने का या किसी और घटना में इन्वाल होने की ये हमेशा संभावना लगी होती है इसलिए मधिरेलवे हमेशा ये सभी लोगों से होती है वो खत्रे में पड़ती है इससे यह होता है कई बार ऐसे भी स्टंट लोगों को करते हुए देखा गया है जिससे वो पूरी जिन्दगी भर के लिए अपाहिच हुए हैं जो कि रिसेंटली एक हमारे पास में एक स्टंट करने वाले व्यक्ति थे उन्होंने एक दो इंस्टाग्राम पे भी डाले गए उसके बाद में हम लोगों ने उनके बारे में सर्च किया तो हमें वो शतिकस्त हालत में बाद में मिलें और उसके बाद में ये पता चला कि एक देखिए मोमेंटरी फेम होता है आपको इंस्टाग्राम में लाइक्स के चक्कर में या फे किसी भी स्टंट में इन्वाल भी ना हो और एसे किसी भी स्टंट को बढ़ावा भी ना दे हम एट लाज सारे लोगों को भी ये निवेदन करते हैं कि कृपया ऐसे जो स्टंट्स आते हैं इनको लाइक और कमेंट करके ऐसे स्टंट को आप एक तरह से अप्रत्याशित लोगों ऐसे स्टंट फिर से करने के लिए प्रोचाहिट करते हैं उसी के साथ साथ में उनको वो जो लाइक्स मिलते हैं उसका जो मोमेंटरी फेम होता है उससे भी वो खुद की जान को और बाकी यात्रियों की जान को खत्रा पैदा कर सकते हैं तो हम लोगों की विनती दोनों से हैं जो स्टेंट कर रहे हैं उनसे भी और जो स्टंट को live कर रहे हैं उसको view कर रहे हैं उनसे हमारे विंटी है कि क्रप्युझे को और यातरीयों की जान कि इसमें सजा दो तरीके से होती है अगर ये किसी प्रापर्टी कोई रेल्वे की संपत्य को शत्यकस्त कर रहे हैं तो जो आरपीएफ कानाृइक्ट है उस एक्ट के अंतरिगत रेल्वे प्रापर्टी परोटेक्शनaufen के उसके अंतरगत हम लोग उसके उपर कारिवाही करते हैं, जैसे कुछ स्टेंट्समेंड यह होते हैं कि जो रेल्वे की सुरक्षा को भंग करने का परयास करते हैं, कहीं ट्रैक पर कुछ रखने या ऐसी हरकते भी करते हैं. ऐसे सारे इनको हम लोग भारतिय न्याय सहीता के अंतरगत और RPF Act के अंतरगत इनको हम लोग punishment देते हैं इसमें अलग-अलग सजा के प्राविदान है depending upon उन्होंने जो हरकत की है या जो गलती की है उसके अनुसार किन्तु बहुत सारी ऐसे भी घटनाय होती है जिसमें ये खु लोग उनको समझ देना कई बार आपने देखा होगा कई बार जुन्होंने ऐसी हानिकारक reals बनाई है वो खुद ही फिर अपने不用 किय जाता है या उनके हैंडल वीडियो किये जाते है या उनके साथी साथ में उनको समझ दी-जाती है handle suspender किये जाते हैं य siento तकि हम लोग बाकी वेक्तियों को या बाकी लोगों को यह आइडिया ना दे कि यह आपको इंस्टेंट फेमस बनने का कोई तरीका है जिसके चलते आपकी खुद की जानम को, रेलवे की संपत्ती को और उसी के साथ में आपके साथ यात्रा करने वाले बाकी यात्रियों को दिक्कत ना पहुंचे सर आखरी सवाल है, इंडिया टीवी के माध्यम से करोडो युगा जो इस तरह के स्टेंट करते हैं या उसको प्रोटसाहित करते हैं सुन रहे होंगे, उनके लिए क्या आखरी मेसेज होगा है? देखिए हम अपने आपको स्वामी विवेकानन की भूमी बोलते हैं, इसमें हमें instantaneous gratification या तुरंत प्रभाव से जो चीजे मिलती है उनके उपर फोकस ना करते हुए, सच में एक समझदारी भरी और एक long term improvement वाली चीजे हमें करनी चाहिए, मेरी उमीद और उसी के साथ में प ऐसे किसी भी प्रकार के issue में participate नहीं करेंगे, जिसके द्वारा की वो अपनी खुद की सुरक्षा को किसी भी तरह से आश्वस्त ना हो और उसी के साथ में railway के समान को और बाकी जो यात्री उनके साथ में प्रवास कर रहे हैं, उनकी भी जान या माल को कोई नुक्सान पहु हैं, उनसे हम लोग आज ये भी विनती करते हैं कि अगर ऐसे कोई भी stunt करते हुए आपको दिखता है या आपको कोई मिलता है तो कृपया इसकी जानकारी संबंधित तुरंत संबंधित station master हो, RPF का staff हो या कोई भी railway का वर्दीधारी staff हो, TT हो उनको तुरंत दे ताकि हम उन ल हो और उसी के साथ में बाकी संपत्ती को भी कोई नुकसान ना पहुंचे, इसका प्रयास हम लोग अवश्य करेंगे और हम चाहते हैं कि आपके सारे दर्शक भी इसको फॉलो करें और ऐसी अगर कोई घटना उनके सामने आती है, ऐसी किसी घटना का उनको दिखाई देता है या कहीं से उनको उसकी जानकारी मिलती है, तो करपिया ये जानकारी तुरंत सक्षम रेल अधिकारियों के साथ में साजा करें, जिसके थूँ हम लोग उनकी अपनी जान भी बचा सके और उनको किसी नुकसान होने से भी बचा सके हमसे बात करने के लिए बहुत-बहुत झाल